तो अब फतेहाबाद की बात करें तो घग्गर नदी का जलस्तर जिस तरीके से बना हुआ है, वहां के लोगों में एक डर का माहौल है, दहशत में जीने के लिए मजबूर हो चुके हैं लोग। फतेहाबाद में घग्गर नदी का जलस्तर विकराल रूप ले चुका है और यह विकराल रूप अब लोगों की चिंता का सबब बन चुका है। अब लोगों की चिंता कम होने का नाम नहीं ले रही, क्योंकि जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। बाढ़ का अलर्ट जारी कर दिया गया। लोगों की मुश्किलें फतेहाबाद में लगातार बढ़ती जा रही हैं। बाढ़ का अलर्ट जारी किया गया है। बाढ़ से जिले मुख्यालय के शहरों पर अब संपर्क टूट चुका है। शहरों के बाजार पानी पानी हो चुके हैं, खाली हो चुके हैं। फतेहाबाद शहर बचाने के लिए बाईपास के सभी अंडरपास बंद कर दिए गए। बाईपास की सर्विस लाइन के बाद बाईपास की सड़क पर अब पानी पहुंचने लगा है। अब ऐसे में खेत, खलिहान, रोड, सड़कें, गलियां, घर, दुकान सब पानी पानी हो गया है फतेहाबाद में। और देख सकते हैं तस्वीर आप, ये ड्रोन से ली गई तस्वीर है, किस तरीके से फतेहाबाद इस समय बाढ़ की चपेट में नजर आ रहा है। जहां तक आप देख पाएंगे केवल पानी पानी और पानी नजर आएगा। और यह सब हो रहा है घग्गर नदी के विकराल प्रचंड रूप की वजह से, क्योंकि घग्गर नदी का जलस्तर बिल्कुल भी कम नहीं हो रहा है। ऐसे में यमुना नदी का जलस्तर घट गया, लेकिन फतेहाबाद से लगती जो बहती है घग्गर नदी, वो लगातार अपने उफान पर है, बिल्कुल भी कम नहीं हो रहा है जलस्तर। ऐसे में आसपास के गांव बाढ़ की चपेट में हैं। जसपाल हमारे संवाददाता जुड़ चुके हैं हमारे साथ लाइव ज्यादा जानकारी के साथ। जसपाल, इस समय क्या कुछ ताजा जानकारी है, क्योंकि घग्गर नदी का जलस्तर जिस तरीके से कम होने का नाम नहीं ले रहा, जिस तरीके से उफान पर है, वहां के लोग इस समय दहशत में जी रहे हैं, क्योंकि बाढ़ का अलर्ट भी जारी कर दिया गया बताया गया है। जसपाल।
देखिए, मैं बताना चाहूंगा कि लगातार घग्गर नदी का जलस्तर है वो बढ़ता जा रहा है और फतेहाबाद जो खंड के जो गांव हैं उनमें लगातार बहता जा रहा है और पानी की ऊंचाई भी बढ़ गई है।
जी।
पांच फुट से ज्यादा जो खेतों में है वो पानी जमा हो गया है। अगर फतेहाबाद शहर की अगर बात की जाए तो
तो घग्गर नदी का जलस्तर लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसे में फतेहाबाद में बाढ़ को लेकर लगातार लोग अलर्ट हैं, क्योंकि अलर्ट जारी कर दिया गया प्रशासन की तरफ से। अब आपको बता दें कि बाढ़ से जिला मुख्यालय का शहरों से जो संपर्क है वो टूट चुका है और संपर्क टूट चुका है। संपर्क टूटने के चलते लोग परेशान हैं, हतोत्साहित हैं, क्योंकि जिस तरीके से लोग अपनी जिंदगी जी रहे हैं, लोगों के पास अब और कोई चारा नहीं है। अब ऐसे में सुरक्षित स्थानों का रुख भी लोग कर रहे हैं। एनडीआरएफ की टीमें, एसडीआरएफ की टीमें तैनात कर दी गई हैं। आर्मी की टीम्स प्रशासन की तरफ से, शासन की तरफ से बुलाई गई हैं ताकि फतेहाबाद को जल्द से जल्द इससे बाहर निकाला जा सके। तस्वीर आप देख सकते हैं, तस्वीर फतेहाबाद की बयां कर रही है कि फतेहाबाद में इस समय मंजर क्या है। चारों तरफ पानी पानी नजर आ रहा है और ऐसा लग रहा है कि पानी के बीच में फतेहाबाद को बसाया गया हो।
लेकिन फतेहाबाद में घग्गर नदी का जो जलस्तर है वो बिल्कुल भी रहम नहीं कर रहा फतेहाबाद की जनता पर, फतेहाबाद के साथ लगते हुए गांव पर।